हलो फ्रेट मैं सुर्भी तो आज में पर्यावरन नरसरी आई हूँ जो मैयूर बिहार फेजवन में है तो यह रिक्वेस्टेट वीडियो है किसी ने पूछा था कि मैयूर बिहार फेजवन जो पर्यावरन नरसरी उसमें क्या-क्या आया हुआ है तो मैं सारी चीजे आप बहुत कम हो गया है जो 10-15 रुपय वाले प्लांट है वह प्लांट सेयर करूंगी वह ऐसे प्लांट है कि आप अभी 10-5 रुपय खर्च कीजिएगा लेकिन नेक्स सीजन में आपको इसके लिए एक रुपया भी खर्च करना परेगा और कुछ ऐसे प्लांट भी सीजनल है जो क osee alто प्लांट में नेक्स दिखने को मिल रहा है और कुछ प्लांट के तो दाम जो बहुत महेंगे थे 170 हो गए हैं तो वह सारी बाता में सेयर करूंग ये देख той पॉपी में बहुत सारे सीड बनते हां और यहां 15 रुपया में है तो अगर यह प्लांट ले जाते हैं तो इसके अगर आप सीड कर लेते हैं तो नेक्स्ट येर के लिए आपको इसके लिए एक पैसा भी खर्च नहीं करना परेगा और यह जरेनियम जरेनियम परमानेन प्लांट है और जिसके बालकोनी वगर में कम धू नहीं करना परेगा थोड़ी से आपके रखिएगा तो मैं सीजनल प्रमानेंट प्लांट ज्यादा तरसेयर करूंगी ताकि आपको इसके लिए एक पैसा भी नेक्स्ट येर के लिए खर्च करना ना परे और देखिए यह है देंथस तो अभी देंथस ले जाएगा यह 15 कर सकते हैं चोटे-चोटे कटिंग बहुत कीजी से लग जाते हैं और उसके बाद देखिए यह नस्टेशियम तर नस्टेशियम तो बहुत ही बीजों से ग्रो होने वाला फ्लावरिंग प्लांट है देखिए सकते हैं बहुत खूबसुरत कलर यलो औरेंज में आता है तो य ग्रो हो जाते हैं और इसकी फूलों के साथ पतिया भी देखिए कितनी खूबसूरत है उसके बाद यह साल्विया सेयर करूंगी तो साल्विया में देखिए ज्यादा तर रेड दिखने को मिलते हैं लेकिन पर्यावर नरसरी में परपल औरेंज और वेरिगेटेड वाला भ सुखने के बाद इसी के अंदर काले काले बीझ रहते हैं तो आप देखिए और शुखंय पर भीमी लगड़शने हमाह सेयर बोन बीज शुखंगी और सिपर बसके स्रम सेवाजशने अनना है यह पमधि temporary बादे नीचर कर दिखें लाजाए बीए तो आप अप में लेकम करें तो आप अफलूरिंग करें अप्रील ठांग आए यह आट आए बहुत लांगा सकते हैं कि यह पर्मानें प्लांट है और जिसके बालकोनी में धुक कमाती हैं तो यह इस प्लांट को जरूर लगाइं बहुत ही खुबसुरत कलर में याता है देखिए यह वाइट कलर है और बहुत सारे कलर से और पिटुनिया भी ले सकते हैं इस साम में 15 रुपीज दाम है यहां और देखिए अभी भी बहुत सारे बट सारे अभी भी लगा सकते हैं यह अपनी लास तक यह फ्लावरिंग करेगा और इसके फ्लावर जो होते हैं यह सूखने के बाद इसके नीचे बहुत छोटे बारिक से काली-काले बीज बनत है ऐसे हम जब खरीदने जाते हैं नौवंबर दिसंबर में प्लांट 30 से 40 के बीच में आता है अगर आप सीट से ग्रोव कर लेते हैं तो बहुत फ्री में ग्रोव हो जाता है यह देखिए एनुवल क्राज सित्थम है यह यह भी बहुत खूप सुरत यह है और यह तो इसका बहुत सारे आ रहे हैं तो इसे अभी इसमें भी बहुत गिंदे की तरह जैसे मेरी गोन में धेरों बीच बनते हैं नीचे से इसमें भी बहुत सारे बीच बनते हैं और यह स्टॉक फ्लावर है तो यह भी अभी अप्रील तक फ्लावरिंग करेगा और से बहुत सारे तो फि करनेंडूला भी बहुत इजी ग्रोइंग प्लांट है और यह भी तिल अप्रील तक फ्लावरिंग करेगा और इसके फ्लावर में ही बहुत सारे सीड बनते हैं तो इसके सीड अगर कलेक्ट कर लेते हैं तो जुलाई अगस्त में बहुत इजी से इसे ग्रोव कर सकते हैं और ध औहरो प्लावर से partie 1 मेरी और इस से कहते हैं Utildy Rain P-12 कि भी प्लावन के सुझाफ़ी में आप डॉक गजाता है तो दीजिस से parking area बहुत प्यारे प्यारे से कलर में है, और यह सिनरे एरिया, जो बालकुनी एरिया जिसका है वो इस प्लान्ट को जरूब लगाए बहुत ही खुबसुरत कलर में आता है और यह भी पॉली बैग में लगा हुआ है और यह 15 डूपीज में है तो इस निरेरिया भी जहां कम धूप आती है वहां इस प्लांट को लगाए बहुत ही खुबसरत प्लांट है और आप सोचेगा कि सीजनल प्लांट में क्यों सेयर कर रहे हैं तो अभी आप सस्ते प्लांट ले जाए और सीट कलेक्ट करके या कटिंग लगा के आप नेक्स्ट से एक यहां कलर है तो यह सीजनल प्लांट की छोटी सी मेरी एक सीयरिंग थी तो होप मेरी यह सेयरिंग पसंद आई होगी तो लाइक सीयर सब्क्राइब जरूर कीजिएगा और मैं इनका फोन नमबर एड्रेस डिस्कुशन बॉक्स में दे दूंगी थैंक यू